बात है 1989 की 1989 एक cricket match हो रहा था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में इंडिया almost हार नहीं वाला था टेस्ट मैच था और पांचवा दिन था जिस दिन उनको ड्रॉ करवाना था इंडिया को match लेकिन सामने से वसीम अकरम वकार यूनिस उनके सामने कोई नहीं टिक पा रहा था बड़े बड़े दिगज आउट हो गए और सब को शॉर हो गया था कि इंडिया अब बस हार नहीं वाला है अब इंडिया को कोई नहीं बचा सकता उस टाइम पे जब अजुरुदीन रवी शास्त्री श्री कान जैसे बड़े बड़े प्लेयर्स आउट हो गए तो एक 16 साल का लड़का आगर के पिछ पे खड़ा हो गया वकार यूनिस के सामने और वहाँ पर बाकी के जितने भी प्लेयर्स थे उन सब की ये वर्डिंग है कि उससे फास्ट पिछ हमने अपनी पूरी लाइफ में नहीं देखी इतनी ग्रास थी उस पिछ पे मतलब उससे फास्ट पिछ हमने कहीं नहीं देखी इतनी तेज थी ओपिछ की किसी को बॉल ही नहीं देख री थी लगते जितनी तेज आ रही थी बॉल वह वो 16 साल का लड़का महां पे खड़ा हुआ और एक बॉल आई पाउंसर मकार यूनिस के तेड़ सो की स्पीड पर टपा बढ़ा और सीधा आकरके उसकी नाथ पर और खून निकलने लगा चारो तरफ खूनी खून उसके कपड़ों पर उसके ग्लाउस पर उसके फेस पर उतर से फिजोथरपिस भागता हूँ आया क्रीज की दूसरी तरफ नवजोथ सिंग सिद्धू था वो आया सब आ करके खड़े हो गए पाकिस्तान के सारे प्लेयस भागते हूए आये देखने के ले के वही क्या हुआ क्या हुआ उसा तरफ खूनी खून उतर से फिजोथरपिस आया आ करके उसने रूई रखी नाक पे खून को रोखने कले लेकिन खून निकले जा रहा है दर दर और फिर सिद्धू ने आ करके उसको बोला कि तुम ऐसा करो तुम ना वापिस चले जाओ वहाँ पर इंजर्ड हो करके रिटायड हर्ट हो करके और वापिस आजाना थोड़ी देर में तब तक यह जो इतने पेसर्ज हैं वो लोग चले जाएंगे तुम एक तो घंटे बात वापिस आजाना प्रॉब्लम क्या है और अगर ज्यादा प्रॉब्लम लग रही है तो हॉस्पिटल जाकर के इलाज करा लेगा तो अल्मॉस्ट डिसाइड़ था कि वो चला जाएगा मतलब वो बैठा हुआ था तब तक अपना खूल ऐसे ऐसे कर रहा था फिजो थेरपेस उसको ठारा था उठा रहा था के भई चलो पैविलियन में चलो आपर चलो और चल के बैठो तुम्हारा इलाज करते है वो इरिटेट हो गया उसने दो वर्ट ऐसे बोले जिसने सिरफ इंडिया की नहीं इस पूरी दुनिया की क्रिकेट की हिस्ट्री को पलट करके रखती है पूरी की पूरी दुनिया की वो दो वर्ट थे मैं खेलेगा मैं खेलेगा इमेजन करो एक 16 साल का लड़का टीवी पे जितने भी लोग देख रहे थे इस्पेशली विमिन उन सब का ये कहना था कि ऐसे ऐसी चीजों पर बैन लग जाना चाहिए कि 16 साल के लड़के को अलाव ही नहीं करना चाहिए कि इतने बड़े बड़े पेसर्स के सामने जाने के लिए ये कोई तरीका है क्या कर रहे है तो अगर वो पैविलियन चला जाता तो पूरी दुनिया समझ जाती पूरी दुनिया को उसमें तरस आ रहा था सिवाए एक इनसान के उसको खुद को बस उसको खुद को अपने हाप पे तरस नहीं आ रहा था और उसने ऐसा बोला जिससे सब कुछ बदल गया और अगली ही बॉल जो सामने से आई उसमें उसने चौका मारा चौका मारने के बाद किसी की हम्मत नहीं हो रही थी कि वकार यूनिफ़स की आँख में आँख डाल करके देख सके इस सोला साल के लगे ने आँख में आँख डाल کرके देखी आँआख डाल गाल अँभिल इक हारा हुआ मैच्ष जो इंडिया हारा पड़ा था, मतलब सबको पूरा बरोसा था कि इंडिया हारेगा मैच, उस मैच को ड्रॉ करा दिया, मतलब उस मैच को बचा लिया सचिन तंदुलकर की और सिद्दू की पार्टनर्शिप, 101 रन की, 57 रन्स बनाई सचिन तंदुलकर की and that's where a star was born, एक star पैदा हो गया, आज नहीं हुआ, आज जिसको हम जानते हैं वो बाह नहीं हुआ, वो हो गया था, तभी हो गया था, तभी जो उसने किया था, ये ही वो फर्क है, ये ही वो फर्क है, उन लोगों में, जो कर जाएंगे और जो नहीं कर पाएंगे, सब कुछ समझ आ गया, बहुत बढ़ी है, तो अब आप करोगे तो इसका मतलब ऐसे ही होगा, जैसे आप चाहते हो, नहीं, लाइफ, वो करेगी जो आपने सपने में भी एक्सपेक्ट नहीं किया, मतलब आप एक्सपेक्ट कर रहे होगे, अब तो संदीप महिश्वरी ने सारा पॉम उस टाइम पे जो फर्क होगा ना एक विनर में और एक लूजर में, वो बहुत सिंपल सा है, जो उसके दस सेकंड के अंदर अंदर पता लग जाएगा, दस सेकंड के अंदर, दस दिन नहीं लगेंगे, दस सेकंड के अंदर, जो लूजर होगा, वो गिरेगा और दुबारा बार गिरेगा, हजार बार गिरेगा, और दुबारा से खड़ा होगा, और खड़ा हो करके बोलेगा, कि मैं खेलेगा, मैं खेलेगा,